हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो दो पॉइंट सेलुशन, कैसे हो आप सब, तो आज यानि कि तीन नवंबर के जितने भी करेंट न्यूस, करेंट अफेर के क्विस्चन बन सकते हैं, वो आपके सामने हैं, तो आज का जो पहला क्विस्चन है, वो कुछ इस तरीके से है, कि भारत म नवंबर 2023 के गर्म होने के लिए कौन जिम्मेदार है, तो who is responsible for the heat wave of November 2023 in India, तो देखिए भारत के कुछ चेतर जहां पे ठंडी पढ़ने लगती है, अक्टूबर नवंबर से ही, तो वहाँ पे आपने महसूस किया होगा, जो लोग रह रहे होंगे, कि नवंबर में, अभी अ टांग हो, लेकिन काफी important है, जो एक्जाम में पूछा जा सकता है, तो कौन जिम्मेदार है, तो जो correct answer है आपका अल नीनो, ठीक है, अल नीनो यहाँ पी इसका correct answer हो जाएगा, क्या है ये अल नीनो, तो दक्षिड अमेरिकी मचुगारों ने पहली बार 1600 इस्वी के दसक में प्रशान्त महासागर में गर्म पानी की अवधी में, और सामाने रूप से विर्धी देखी, अल नीनो के दोराण व्यापारीक हवाईद के कमजोर हो जाती है, जिसके करण गर्म पानी पूरवकी और अमेरिका के पस्चिमी तटकी और धकेल दिया जाता है, अल नीनो एक Spanish जिसका अर्थ है चोटा लड़का या आम तौर पर क्रिसमस के आ सपास होता है तो आम तोर पर ये क्रिशमस के आसपास होता है कि आपको फंडी महसुस उतनी नहीं होती है लेकिन अभी इस बार अगर हम बात करें तो यह नौंबर में इसको देखा गया अलनीनो का प्रभाव जिसके वज़ा से जो नॉवंबर 2023 से ये आप लोगों को थोड़ा इसमें गर्मी महसूस हो रही होगी, तो अगर इसका कारण कुछे क्या है, तो इसका कारण होता है अल नीनो, ये आपको याद रखना है, वहीं पर हम बात करें यहाँ पर ला नीना की, तो ला नीना ठीक इसका अपोजिट होता है, जैसे इसका भी क्या मतलब था, छोटा लड़का, ठीक है, छोटा लड़का, लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें, ये जो ला नीना है, इसका मतलब होता है, छोटी लड़की, ठीक है आपको हलकी सी ठंडी महसूस होने लगती है तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है अल नीनो, अल नीना यहाँ पे है और यहाँ पे ला नीना ठीक है तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है याद रखिएगा अल नीना से आपका गर्मी में हैसुस होता है आपको थोड़ा मौसम में मतलब गर्मी आ जाती है और ला नीना की वज़त से थंडी आ जाती है ठीक है अगले question की तरफ अगर पड़े तो cricket के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किस स्टेडियम में किया गया तो कौन से स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया तो यह किया गया मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में यह आपका correct answer हो जाएगा तो मुंबई के वानखेड़ी स्टेडियों में महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर के प्रतिमा का अनावरेड बुद्धवाद एक नॉवंबर को किया गया, कारिकरम में तेंदुलकर के अलावा महराश्टर के मुख्यमंत्री एकनाख सिंदे, विसीसियाई सचिव जैशाह, विसीसियाई उपाध्यक्ष राजिव स्टुकला, एंसेपी प्रमुक और पूर्व विसीसियाई और आईसीसियाई और आईसीसियाई प्रमुक सरद पवार, महराश्टर के मुख्यमंत्री एकनाख सिंदे हो जाते हैं, विसीसियाई के सचिव सबको पता है, महान बल्यबाज जैसाह, ठीक है, और वहीं पे विसीसियाई के उपाध्यक्ष राजिव सुकला है, ये चीज़े आपको याद रखनी है, और आईसीसियाई प्रमुक इस ट में देखा था महज 55 या इसी के आसपा सरनों पे समेट दिया था भारत ने शरलंका को, तो ये मैच वानखेड़ी स्टेडियम में हो रहा था, और इस मैच से पहले ही वानखेड़ी स्टेडियम में, ये जो सचिन तंदुलकर हैं, जो के के भगवान कह जाते हैं, इनकी प्र उन लोग को क्या जरुरत पढ़ जाती है, कि वो लोग किसी ऐसे जुए टाइप गेम का एड करते हैं, इनसे इनी लोग की छवी कराब होती है, इतना पैसा होने के बाद भी कौन सी जरुरत पढ़ जाती है, जो इनको एड करना पढ़ जाता है, तो अगर आपको महान बोला को बट फिर भी जब भी कोई ऐसा एड वगरा करता है तो यहां पर सचिन तेंदुरका का यह 50 वर्ष उनका पूरा हुआ था अभी तो उनको यह समर्पित किया गया जो प्रतिमा था ठीक है तो यह किसने बनाया था अगर हम बात करें तो उनकी यह प्रतिमा एहमद नगर के र किस देश के खिलाड़ी है तो डेविड विली किस देश के खिलाड़ी है और इन्होंने अभी अंतराष्टे क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास ले लिया है तो यह एगलाइन के हैं और सबसे बड़ी बात कि यह अभी 33 साल के थे ठीक है जबकि अभी यह खेल सकते थ लेकिन ये एक सौकिंग नियूस था कि डेविड विली जो कि इगलाइन के प्लेयर हैं बॉलर हैं इन्होंने अंतराश्टी क्रिकेट से सन्यास ले लिया है अभी आपने देखा होगा जो वर्ल्ड कप चल रहा है इसमें इगलाइन की हालत कितनी बुरी है अभी ये लास्ट प हास नहीं रहा वह सेमी फाइनल की रेस से भी लगवार है विली ने खरा प्रदर्शन को देखते विए फैसला लिया है विली की उम्र अभी 33 साल की है और उन्होंने एक लेंट के लिए खेलना छोड़ दिया है ठीक है तो एक तरीके से जैसे कोई डिप्रेशन में आ जाता ह है और अब घिव अप कर देता है तो कुछ वहीं यहां पे भी हुआ है डेविड विली के साथ ठीक है डेविड विली आपको याद रखना है एक लैंड के हैं और इन्होंने अब सन्यास ले लिया है रिकेट के सभी प्रारूपों से हाला कि जब तक यह वर्ड कप चलेगा तब तक यह खेलेंगे तो भी दो तीन मैच और वचा है जो कि यह खेलेंगे ठीक है तो यह रहे डेविड विली अगले क्विश्चन की बात करते हैं टाटा पावर रेनोबल एनर्जी के सीओ और एमडी कौन बने है तो यह बने है दिपेस नंदा दिपेस नंदा आपको य दंदा को अध्यक्ष नवीकरडी और अपनी सहय कंपनी टाटा पावर रेनोबल एनर्जी लिम्टेड टी पी आर एल का सीओ और एमडी नियुक्त किया तो एक नोवंबर 2023 से प्रभाविया कदम नवीकरडी उर्जाचेत्र में प्रमुक्षक्ति बनने की दिसा में टाटा और म डी ठीक है तो कौन बने हैं दिपेश नंदा ये आपको याद रकना है अगले कुशन की बात करें कोलकाता के राजभावन के सिगहासन कख्श का नाम तो एक महत्वपुड कदम में कोलकाता की राजभोवन में प्रतिष्ठित सिंहासन कक्ष जो ब्रिटिस यूग की भव्यता का प्रमाण है इसका नाम बदलकर स्वतंतर भारत के पहले उपपधान मंतरी और ग्रिह मंतरी सरदार वल्लब भाई पटेल की विरासत की स्मिति में रखा ग अच्छ यह इंही के नाम पर सरदार वल्लब भाई पटेल एकता कक्ष अब यह जो सिंहासन कष्ष इसका नाम होगा तो सरदार वल्लब भाई पटेल एकता कष्ष आपको यह बिल्कुल याद रखना है ठिक है और बात करें एगर हम लोग खलकाता तो यह पश्चे बंगल क यह जो सर्धाजिल दी गई और यहाँ पे जो इसता नाम चेंज किया गया तो इन्हीं के द्वारा यह किया गया ठीक है जो सिंहासन कक्ष है तो सरदार वल्लब भाई पटेल एकता कच ठीक है यह आप लोग याद रखेंगे अगले क्विशन की बात करें तो प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स के अनुसार वेर्श्विक आवास समुल्य व्रिधि में भारत का कौन सा इस्थान है तो कौन सा इस्थान है प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स की यहाँ पे बात हो रही है तो भारत का यहाँ पे च चोथी सबसे अधि पृद्धी दर्ज की जिकी मनीला यहाँ पे शेर्स पर है तो अगर हम बात करें ग्लोबल सिटी इंडेक्स के अनुसार रिजडेंसियल प्राइस राइस रैंक दबाई एनूबल पर तेंपे चेंज इनमें पहला नमबर पे कौन सा सिटी है तो यह मनीला है और वहीं पर हम बात करें दूसरे नमबर पे कौन है तो दुबई है और तीसरे नमबर पे कौन है संगाई है और चौथे नमबर पे आ जाता है भारत का नमबर जिसमें मुंबई का शहर है ठीक है मुंबई शहर है तो चौथे नमबर पे वहीं पे जो अपनी राजधानी है वो 10 नंबर पे है ठीक है यह जो residential price rise ranked by annual percentage change है यह जो report है इसके नुसर दिल्ली 10 नंबर पे है मुंबई चौथे नंबर पे है और भारत का जो बैंगलूरू है वो 17 नंबर पे है ठीक है तो यह आपको याद रखना है भारत का चौथा इस्तान उसमें मुंबई भारत का जो मु British Academy पुस्तक पुरसकार 2023 तो नंदिनी दास यहाँ पर इसका correct answer है तो यहाँ पर भारत की जो नंदिनी दास है इनको वैस्विक संस्कृतिक सूझ बूज के लिए 2023 का British Academy पुस्तक विजयता घोसित किया गया उनकी पुस्तक Courting India, टेग्लैंड, मुगल इंडिया और सामराज्य की शुरुआत के लिए अंतराष्ट्री गयर मिथ्या से संब्धित प्रमुक अंतराष्ट्री पुरसकार है तो यहाँ पर बात करें British Academy पुरसकार किसको मिलता आपको या लखना है नंदिनी दास को उनकी जो पुस्तक है Courting India जो कि एग्लैंड, मुगल इंडिया और सामराज की शुरुआत के लिए अंतराष्ट्री गयर मिथ्या से संब्धित प्रमुक अंतराष्ट्री पुरसकार है वहीं पर बात करें यह जो लेखिका है नंदिनी दास यह आक्सवोर्ड विस्विध्यालम है अंग्रेजी साहित की प्रोफेसर है तो यहाँ पे Courting India इनकी पुस्त के लिए 2023 का ब्रिटिस अकादमी पुस्तक विजयता खुशित किया गया है Courting India याद रहेगा ब्रिटिस अकादमी पुस्तक विजयता याद रहेगा किसको नंदिनी दास को अगले कुश्चन की तरफ बढ़ें तो देश के कारिय बल में महिलाओं की भागेदारी बढ़कर कितने प्रतिसत हो गई है तो यहाँ पे अगर हम बात करें to what percentage has the participation of women in the country's workforce increased तो वर्कफोर्स यह जो कारेबल है इसमें महीलाओं के जो भागीदारी है वो बढ़कर के 37% हो गई है, सैतीस परसेंट तो देश के वर्कफोर्स यानि कारेबल में महीलाओं के इसाधरी तेज़ी से बढखी है केंद्रिश रिक्षा मंत्री जो अपने धर्मेंद प्रधान जी है केंद्रिश रिक्षा मंत्री इनों ने कहा कि देश के कारेवल में भाइलाओं की जो भागेदारी है वो 2022-23 में बढ़कर 37% हो गई है धर्मेंद प्रधान ने यहां रोजगार मेले में कहा कि 2017-18 में यह आकड़ा 23% था, ठीक है, तो 23% में अब 2022-23 में बढ़कर कि यह 37% हो गया है, और वहीं पर धर्मेंद प्रधान ने यह भी कहा कि देश में बेरोजगारी की दर 2017-18 की 6% के घड़कर 2022-23 में 3.7% रह गई है, यह आकड़ा कहां से आता है, कैसे आता है, यह तो नहीं पता है, बट 6 प्रफेसर पहले बताया जारा था, चलो, यह तो माना इन्होंने की 6% था, अब यह घड़कर के कहा रहे है, 3.7% हो गई है, तो आब आपको पता ही होगा, कितने % हो सकती है बेरोजगारी दर, तो यह कहां से आता है, कैसे आता है, यह नहीं पता है, लेकिन 3.7% बताया जारा है कि 2023 में बिरोजगारी तर अभी है, फिलाल में, और वहीं पर यह जो आपने देखा, वर्क फोर्स, यानि कि कारेबल में महिलाओं की सेदारी 37% हो गई है, 37%. अगले कुशन की बात करें, तो सभी आवारा कुत्तों का नसबंदी करने वाला, दुनिया का पहला देश कौन बना है, तो कौन बना है, सभी आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला, दुनिया का पहला देश, तो यह भुटान बन गया है, ठीक है, अपना पोरुसी देश भुटान, तो भुटान आवारा से कुट्थो की नसवन्दी करने का अवियान चला रहा था तो खुद को दुनिया देश होसीर किया है जिसने अपने सभी अवारा कुट्टों को आबाद ही को पुरी तरह से अश्टरलाइज और टीका करट कीया है तो भारत कभर्त काफी दिनों से इस प्रयास में है क्योंकि भारत में अबने काफी मामले अभी ज़ष्ट हाली में सुने होगे कि अवर खुतो के काखने इनकी म। पुरे अपने देश में यहाँ पूरी तरह से इस्ट्रलाइज और टीका कर लिया है इससे और सभी आवारा कुट्तो के नस्बंदी का भियान चला करके इस चीज़ को खतम कर दिया है ठीक है तो यहाँ पे आपका भूटान करेक्टान सरजाएगा भूटान ने अफ्रब्दी हासिल करी है और यह पहला देश बन जाता है कभी आवारा कुट्तो को नस्बंदी करने वाला बात करते हैं अगले क्विशन की वह ने दक्षिड पूरु एचिया चित्री निदेसक बनने के लिए भारत में ठीक है तो वह में दक्षिड पूरु एचिया चित्री निदेसक करने के लिए चुनाओ तो यह जीता है स्राइमा वाजिद ने स्राइमा वाजिद आब जानते हूं यह कौन है तो यह बंगलादेस की जो प्रधान मंत्री है सेख हसीना उनकी पुत्री हैं तो बंगलादेस की पियम सेख हसीना की बेटी स्राइमा वाजिद ने World Health Organization का एक महत तो पुर्ण चुनाव जीत लिया है, जानकरी के नुसर बंगलादेश की प्रधान मंत्री सेख हसीना की बेटी साइमा वाज़द, जो एक मांसिक स्वास्त विश्यसग्ये हैं, इनको विश्व स्वास्त संगिठन WHO के दक्षीर पूर्व एसिया चेत्र के अगले चेत्री जैसक के रूप में नामित किया गया है, तो WHO के वरिष्ट अधिकारी डक्टर संभू प्रसाद आचार्य दूसरी उमिद्वार थे, उन्हें नेपाल में नामांकित किया था, ठीक है, तो ये जो संभू प्रसाद आचार्य थे, ये नेपाल की तरफ से नामांकित किये गये और ये बांगलादेश की तरफ से जो बांगलादेश की पीम से खसीना उनकी बेटी साइमा वाजद को नामांकित किया गया था, लेकिन इसमें किसकी जीत हुई, तो साइमा वाजद की, टोटल इनको आठ वोट मिले थे, और वहीं पर ये जो आपके सम्भू प्रसाद आच क्विशन है, एसी आई सूटिंग चैंपियोंसिप 2023 में 50 मिटर राइफल थ्रीपीस परधा में सुरण पदक किस ने जीता, तो किस ने जीता यहाँ पे, तो ये जीता है एश्वर्य प्रताप ने, ठीक है, एश्वर्य प्रताप ने, तो अभी यहाँ पे, जो 2023 एसी आई पुरिया में चल रहा था, जो शहर था, उसका नाम था, चोंग वोन, ठीक है, चोंग वोन सोटिंग रेंज, ये वेन्यू का नाम है, और 22 अक्टूबर से दो नॉमबर 2023 को ये खेल चला, ठीक है, तो इसमें अगर हम बात करें, तो 50 मिटर थ्रीपीस परधा में 435 के अंतिम स्कॉर के साथ, यहां पर प्रताप सिंग ने चीन के तियां जियामिंग को भरा करके स्वड़ पदग जीता, ठीक है, तो एसवर प्रताप सिंघ आपको बस याद रखना है, अब यहां पर अगर हम बनोग बात करें, आज का जो कूशन जो आपको यहां पर बताना है, कि अं करके बताना है क्योंकि इसका आंसर मुझे नहीं पता है थो चार नौबर दो नौबर तीन नौबर या फिर एक नौबर को कम बनाया जाता है यहां पर जो कल का कुष्टिन था की हाली में विश्ट शाकाहरी दिवस कब मनाया गया है तो यहां पर दिखिए आपको मैंने तौबर को मनाया जा लगा। इसको ध्यान रखेंगा और यहां पर जो वर्ड वेगन दे है हंद हम दोनों को शाकाहरी ही बौलेंगे तो यह आपका मनाया जाता है एक नौबर को तो यहाँ पे एक number इसका correct answer था ठीक है मतलब यहाँ पे जो वेगन होता है इसमें बिल्कुल सुद्ध साकाहरी लोग होते हैं यहाँ फलो का यहाँ पे क्या करते हैं फलो को ही खाते पीते हैं किसी भी जानवर के सरीर से निकला हुआ जैसे दूद हो गया अंडा हो गया उसका सेवन नहीं करते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं वर्ड वेगन डे ठीक है जबकि वहीं पे जो वर्ड वेगन डे होता है उसमें जो मना जाता है उसमें यह अलाव है अलाव का मतलब कि उसमें जो साका हरी बोला जाता है वो बोला जाता है इसको जो टेवल मास मक्षडी नहीं खाते हैं बाकि सब कुछ खाते हैं ठीक है तो यह आपका रहा वर्ल्ड वेगन डे जो की एक नॉंबर को नहीं जाता है लेकिन वहीं पे अगर वेजेटेरियन इंग पे के साथ तब तक के लिए थैंक यू टाटा एंड बाई बाई